नमस्कार, आप देख रहे हैं super news 24x7। Himachal Congress के चीफ श्री कुलदीप राठौर ने देर शाम आयोजित पत्रकार वार्ता में कहा कि प्रदेश में कोरोना महामारी फैलाने में सत्ताधीन भाजपा सरकार जिम्मेवार है। उन्होंने कहा कि इस बीमारी की रोकथाम के लिए सरकार के पास कोई भी नीति नहीं है और भाजपा सरकार केवल एक्सपेरिमेंट करने वाली सरकार बनकर रह गई है। आइए दिखाते हैं आपको सुपर न्यूज़ 24x7 Sujanpur से aman sood की रिपोर्ट।
ये भी हम सरकार को कहना चाहते हैं कि आप कड़े कदम उठाएं और आपको कोई भी ऐसा कदम होगा जो आप इस बीमारी को रोकने के लिए ऐसा कदम उठाते हैं तो विपक्षी दल होने के नाते हम साथ देंगे, लेकिन कुछ करके। और उनके इनका बड़ा विरोधाभास है, जो भी ये फैसले लेते हैं उसमें बड़े कॉन्ट्राडिक्शन है। अब जैसे रात का कर्फ्यू इन्होंने लगाया, पहले 8 बजे के बाद का समय था, 9 बजे कर दिया। अब उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है कि भाई रात को आप कर्फ्यू लगा रहे हो। अब रात को अभी सर्दियों का मौसम है, कौन कौन जो है ट्रैवल करता है, कोई औचित्य नहीं है। पहले इन्होंने कहा कि जो कर्मचारी हैं वो आधे 50% जो कर्मचारी हैं उनकी हाजिरी होगी दफ्तरों में। फिर उन्होंने नोटिफिकेशन बदल दी कि नहीं, अब 2 दिन शनिवार और इतवार की हम छुट्टी करेंगे। तो बराबर ये जो है ना, इन्होंने प्रयोगशाला बना दी, रोज नित नए प्रयोग करते हैं, फिर लोगों का रिएक्शन देखते हैं, एक नोटिफिकेशन आती है, लोगों की प्रतिक्रिया देखते हैं, जब लगता है इनको कि अनुकूल नहीं है फिर अपना फैसला बदलते हैं। तो हम ये कहना चाहते हैं कि इस सरकार में जो है ना, ये दिशाहीन है। एक स्पष्ट जो है नीति होनी चाहिए, है ना, और अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश होने चाहिए। तो हमारा तो सरकार से ये है कि अभी समय बहुत खराब चल रहा है और साथ में सरकार के दोहरे मापदंड हैं। एक तरफ ये सोशल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं, लेकिन इनके जो अपने कार्यक्रम हो रहे हैं, जहाँ मुख्यमंत्री जा रहे हैं, अभी इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष आए थे, वहाँ सोशल डिस्टेंसिंग की तमाम धज्जियाँ उड़ी। और हम जब इनकी जन विरोधियों की नीतियों को लेके प्रोटेस्ट करते हैं तो हमारे खिलाफ मामले बनते हैं, लगातार हमारे खिलाफ मामले बन रहे हैं। तो ये दो तरह के मापदंड इस प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लोगों के लिए अलग है, हमारे लिए अलग है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले सरकार को खुद अमल करना चाहिए। अब सरकार में बैठे कुछ लोग कहते हैं कि लोगों का ये भी मानना है कि जो आम नागरिक है वो जिम्मेवार है।
तो मेरा ये मानना है कि लोग तो सरकार को फॉलो करते हैं। जिस वक्त आपका लॉकडाउन था, सरकार ने लगाया तो लोगों ने पालन किया, पूरी तरह से पालन किया, विपक्ष ने भी सहयोग दिया। लेकिन आप जब नियमों की धज्जियां खुद उड़ा रहे हैं, आपने बॉर्डर खोल दिए, नियम आप खुद तोड़ रहे हैं, अब लोगों से क्या अपेक्षा करते हैं? तो हमारा थोड़ा कि सरकार को सख्ती बरतने की ज़रूरत है। तो जारी करे इस पर कि क्या हिमाचल में जो कोरोना है वो कम्युनिटी स्प्रेड की तरफ जा चुका है, और सरकार अपनी कार्य योजना बताए कि इनके पास कोरोना से निपटने के लिए क्या नीति है। क्योंकि अभी आप देख रहे होंगे कि जो भी दिशा निर्देश आते हैं, जो नोटिफिकेशन आती है, बार बार ये अमेंड करते हैं और मुझे लगता है दर्जनों बार ये अमेंड कर चुके हैं। इससे एक प्रशासन में और आम लोगों में बड़ी कंफ्यूजन की स्थिति है। इनको समझ नहीं आता कि हम किस तरह से जो है इस महामारी को रोकें, और उसका ये नतीजा हो रहा है ये बीमारी लगातार बढ़ती जा रही है। हमारे अब शिमला की मैं बात कर सकता हूँ, अब शायद भगवान की दया से यहाँ अभी नहीं है, हम दुआ करते हैं कि यहाँ ना ऐसी स्थिति ना खराब हो, लेकिन मतलब ये स्थिति होगी कि शमशान जो है और वहाँ व्यवस्था नहीं है, इतना ज़्यादा, मतलब पहली बार ऐसे हालात हुए हैं कि इतनी मौतें हो रही हैं कि लोगों को जो घंटों इंतज़ार करना पड़ रहा है। तो ये बहुत जो है ख़राब स्थिति है। और हम ये मानते हैं कि सरकार की जो लापरवाही रही है और मुख्यमंत्री जी निर्णय लेने में कभी सक्षम नहीं रहे, तो उसका ये नतीजा है कि आज हिमाचल प्रदेश में जो है ये बीमारी जो है बहुत विराट रूप ले चुकी है। जहाँ तक डेवलपमेंट की बात है, मैं फिर से दोहराना चाहता हूँ कि डेवलपमेंट कहीं नज़र भी नहीं आया। अब लोग ये भी कहते हैं कि मंडी में विकास हो रहा है, तो मैं तो खुद कल मंडी का दौरा करके आया हूँ। मंडी के लोगों का भी यही कहना है कि मंडी में तो कोई विकास नहीं हो रहा है। अगर विकास हो रहा है तो जो इनका चुनाव क्षेत्र है सिराज, वहाँ विकास हो रहा है, लेकिन हमारे सिराज के लोग भी बोलते हैं कि यहाँ भी कुछ हो नहीं रहा है, तो हमको तो कोई विकास कहीं नज़र आ नहीं रहा। तो मुझे लगता है कि ये दिशाहीन सरकार है, इनका एजेंडा विकास नहीं है, ये सिर्फ समय निकाल रहे हैं।